नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने channel VLE life support पर। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं character certificate के बारे में, या आप कह सकते हैं पुलिस वेरिफिकेशन के लिए अप्लाई कैसे करें, यानी पुलिस वेरिफिकेशन के लिए आप कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे, कैसे ऑनलाइन करना है, क्या क्या फॉर्म को क्या क्या फिल करना है और क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं। दोस्तों इससे पहले मैं बता दूं कि यदि आप किसी भी ब्राउज़र पर जाकर और उस पर जो CCTNS की जो ऑफिशियल वेबसाइट है अगर वहाँ पर जाते हैं और आप character certificate के लिए अप्लाई करते हैं तो दोस्तों आप पूरा का पूरा फॉर्म फिल कर देते हैं। जब बारी आती है पेमेंट की तो दोस्तों आपका जो पेमेंट है वो पेंडिंग में चला जाता है, यानी आपका पेमेंट नहीं हो पाता है, जिससे कि आपका जो है character certificate बनकर आ सके। तो दोस्तों उस एरर के चलते मैंने इस वीडियो में बताया है कि आप upcop के जो upcop ऐप है उसके माध्यम से आप character certificate के लिए अप्लाई कैसे कर पाएंगे। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक छोटा सा सब्सक्राइब बटन दिया हुआ है, आप उसे सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे दोस्तों और भी आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आपको सबसे पहले अपना upcop को डाउनलोड करना है और उसे इंस्टॉल कर लेना है। मैंने पहले से इंस्टॉल कर रखा है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। जिस नाम से आप certificate apply करना चाहते हैं उस नाम से आपको यहाँ पर अपना अकाउंट बनाना होगा। नाम, पता, address, mobile number, email ID और एक कंफर्म पासवर्ड बनेगा। तो चलिए मैंने यहाँ पर पहले से अपना अकाउंट बना रखा है, तो चलिए मैं इसे लॉगिन कर लेता हूँ। तो सबसे पहले आपको अपना यूज़र आईडी डालेंगे। यूज़र आईडी दोस्तों आपका मोबाइल नंबर होगा और नीचे आपने जो पासवर्ड क्रिएट किया है उस पासवर्ड को नीचे पासवर्ड ऑप्शन में डालेंगे और लॉगिन कर लेंगे। तो दोस्तों लॉगिन करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। तो आपको आना है सर्विस पे, आपको सर्विस पे आकर क्लिक करना है और उसके बाद पे सर्विस आपको दिखाई दे रही होगी, आपको यहाँ पर आकर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा character certificate, आपको character certificate पर क्लिक कर देना है। तो चलिए क्लिक कर देते हैं। जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। आपको सबसे पहले ऊपर यस या नो का ऑप्शन दिया होगा, आपको नो ही रखना है यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों आपको फर्स्ट नाम एंटर करना है और उसके बाद लास्ट नाम एंटर करना है। तो चलिए हम यहाँ पर आ जाते हैं, अपना जो फर्स्ट नाम है एंटर कर लेते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर जो फर्स्ट नाम है एंटर कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों लास्ट नाम एंटर करते हैं और यहाँ पर एक टिक मार्क दिया होगा, अगर आपका लास्ट नाम नहीं है तो आप टिक करेंगे, अगर आपका लास्ट नाम है तो उसे अनटिक करेंगे। तो फिलहाल दोस्तों मेरा यहाँ पर लास्ट नाम है तो मैं यहाँ पर अनटिक रहने देता हूँ। उसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे रिलेशन, आप जो भी रिलेशन में हैं, माता पिता, फादर जो भी हैं, हस्बैंड हैं, उसे सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद रिलेशन का नाम यहाँ पर डालेंगे, यानी अगर आपका हस्बैंड है तो आप यहाँ पर हस्बैंड का नाम एंटर करेंगे और उसको यहाँ पर किस वजह से आप बनवाना चाहते हैं प्रपोज़ल आपको डालना होगा। तो मैं यहाँ पर अपना निजी कार्य के लिए अपना character certificate apply करना चाहता हूँ। तो मैंने यहाँ पर एंटर कर दिया है। उसके बाद दोस्तों मोड आपको ऑनलाइन ऑटोमेटिक रहेगी और नीचे नीचे आकर आपको यहाँ पर जेंडर मिलेगा, आपको जेंडर सेलेक्ट करना है। उसके बाद जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है उसे आपको नीचे आकर इसे सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं इसे फुल पूरा फॉर्म को फुल तरीके से भर लेता हूँ। तो दोस्तों जैसे आप यहाँ पर फॉर्म भरेंगे तो चलिए मैं यहाँ पर पूरा फॉर्म को फिल कर लेता हूँ। और फॉर्म को फिल करने के बाद सबसे नीचे आपको मिलेगा एक सबसे पहले फ़ोटो अपलोड के लिए, तो मैंने यहाँ पर फ़ोटो अपलोड कर दिया है। उसके बाद दोस्तों उसके नीचे आपको आइडेंटिटी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ अपलोड करना है, जिसमें आप अपना आधार कार्ड दोनों जगह पर अपलोड कर सकते हैं। तो मैंने अपना यहाँ पर आधार कार्ड अपलोड कर दिया है और नीचे जो एड्रेस प्रूफ है उस पर भी मैं आधार कार्ड को अपलोड कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आधार कार्ड अपलोड करने के बाद और फ़ोटो को अपलोड करने के बाद दोस्तों आपको पूरी डिटेल मिला लेना है कि आपकी कहीं कोई गलती तो नहीं हुई है। तो चलिए नीचे की तरफ आ जाते हैं। नीचे की तरफ आप आएंगे और नीचे तरफ आने के बाद दोस्तों आपको नीचे मिलेगा एक कंटिन्यू बटन। तो चलिए हम यहाँ कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे आप कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन आपके सामने होगा। यहाँ पर परमानेंट एड्रेस आपको फिल करना है। तो यहाँ पर आपको अपना विलेज या अपना शहर जो भी हो फिल करना है और यहाँ पर आकर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करनी है और उसके बाद दोस्तों आपका जो पुलिस स्टेशन है उसे सेलेक्ट करना है। और यहाँ पर मिलेगा कि आप कितने वर्ष से रह रहे हैं, जो अपना एड्रेस है उस एड्रेस पर आप कितने दिनों से रह रहे हैं उसे फिल करेंगे। और उसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे, आपको एस और नो दो बटन मिलेंगे, एस का एक नो का, तो आपको नो ही रहने देना है। और उसके बाद दोस्तों या जो पूरी जो डिटेल है आपका परमानेंट एड्रेस अगर सही है तो उसके नीचे आप ऑल the information आप क्लिक करेंगे, टिक करेंगे और यहाँ पर सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा वेट करना है और वेट करने के बाद दोस्तों ये पेज जो है रिडायरेक्ट होकर थोड़ा सा समय लग सकता है आपको। तो चलिए ऐसा थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो दोस्तों आप देख रहे होंगे यहाँ पर हमारा जो रेफरेंस नंबर है आ चुका है। इसे आपको कॉपी करके या कहीं पर लिख के रख लेना है। तो फिलहाल दोस्तों मैंने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर पेमेंट मांगेगा, आपको यहाँ पर पेमेंट करना होगा। तो मैं चलिए यहाँ पर इसे पेमेंट पर आ जाता हूँ और यहाँ पर चलिए इसे मैं क्लोज़ कर देता हूँ। क्लोज़ करने के बाद दोस्तों हम नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे और नीचे मिलेगा प्रोसीड विद पेमेंट, तो आपको पेमेंट करना है। आप किसी भी ऑप्शन से आप पेमेंट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर पेमेंट पर क्लिक किया, तो आप यहाँ चाहें तो नेट बैंकिंग, अदर बैंकिंग जो भी हो आपकी, या एसबीआई से है तो एसबीआई से, या आपका डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, या आपका जो यूपीआई है, आप किसी से जो है फ़ीस को पे कर सकते हैं। तो फ़िलहाल दोस्तों मैं आपसे यही कहूँगा कि आप नेट बैंकिंग या अपने डेबिट कार्ड से ही पेमेंट करें। तो यहाँ पर मैं अपने डेबिट कार्ड से पेमेंट करने वाला हूँ। तो चलिए मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ डेबिट कार्ड को, और डेबिट कार्ड जैसे सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। आपको फिर कंफर्म करना है। कंफर्म करने के बाद नीचे जाना है, फिर से आपको कंफर्म कर देना है। तो जैसे कंफर्म करेंगे दोस्तों आपको यहाँ पर आकर अपना जो डेबिट कार्ड है उसके सारे जो कार्ड नंबर होते हैं उसे यहाँ फिल करना होगा। तो कार्ड का नंबर जो है मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ, और फिल करने के बाद दोस्तों आपको कैप्चा दिए हुए कैप्चा को फिल करना है। उसके बाद पे बटन पर क्लिक कर देना है। तो चलिए हम पे बटन पर क्लिक कर देते हैं, और पे बटन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा वेट करना है और ये इस प्रकार से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको जो डेबिट कार्ड है, जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है, उस पर आपको एक वन टाइम पासवर्ड यानी ओटीपी गया होगा। उस ओटीपी को दोस्तों आप यहाँ पर इस बॉक्स में एंटर करेंगे। तो ओटीपी दोस्तों मेरा आ चुका है और इस ओटीपी को मैं इस बॉक्स में एंटर कर देता हूँ। तो चलिए हम यहाँ पर ओटीपी को एंटर कर देते हैं इसके वेरिफिकेशन के लिए। और उसके बाद दोस्तों आपको नीचे मिलेगा एक सबमिट बटन, आपको सिंपल आकर सबमिट बटन पर क्लिक करना है। तो चलिए हम सबमिट बटन पर आकर क्लिक कर देते हैं। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा वेट करने को कहेगा और उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से पेज आएगा। आपको थोड़ा सा वेट करना है, कुछ भी नहीं करना है और आपका जो पेमेंट है यहाँ पर सक्सेसफुल हो जाएगा। तो चलिए थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। थोड़ा सा वेट करने के बाद दोस्तों आपका कुछ ही सेकंड में यानी तेईस तीस सेकंड यहाँ पर दिया हुआ है, तीस सेकंड आपको वेट करना है, जैसे कि आपका जो पेमेंट प्रोसीजर है वो कंप्लीट हो चुके। तो यहाँ पर मेरा जो पचास रुपये हैं वो करीब यहाँ पर फाइनली कट चुका है और मैंने यहाँ पर पचास रुपये का पेमेंट भी कर दिया है। तो चलिए यहाँ पर थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं और उसके बाद दोस्तों हमें इस प्रकार से पेज मिलेगा। आपको चालान नंबर, ट्रांजैक्शन नंबर यह सब कुछ मिल जाएगा। आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली यहाँ पर दिखाएगा और नीचे आपको मिलेगा डाउनलोड अनकनॉलेजमेंट नंबर। आप यहाँ पर आकर अपनी जो डाउनलोड अनकनॉलेज नंबर पर क्लिक करेंगे तो अपना यहाँ पर एक अनकनॉलेजमेंट नंबर होता है, उसे आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इससे पहले मैंने नंबर को सेव करके ही रख लिया है और लिख भी लिया है। तो दोस्तों आप इस प्रकार से अपना यूपी सी यूपी यानी upcop ऐप के माध्यम से आसानी से अपने character certificate को ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे दोस्तों और भी आने वाले वीडियो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिलता रहे। चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ।